बिस्मिल्ला एर्वाखना एर्वाही असलम हुलेकुम दोस्तों एंटेस्टेस्टेस्टे के जानिव से आप सब को में चेनल में खुश्वामदीद कहता हूँ दोस्तों आज की वीडियो पिस्टी ओरिजिनल पेपर पार्ट फाइफ मिटमेटिक का तीसरा पार्ट है इससे पहले चार पार्ट सो चुगे हैं जिन दोस्तों ने वह पार्ट से नहीं देखे तो उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पढ़े हैं दोस्तों आप उनको विजिट करके वाच कर सकते हैं आज का कुष्टन कुष्टनन अमर 32 से दोस्तों 31 तकार लड़ा आज चुके हैं और आज 32 कुष्टन एज रिलेरिश्टन का कुष्टन है देखें दोस्तों एक औरत एक पुटोग्रेप की तरफ इशारा करके कहती है His brother's father His brother father is क्या है The only son of my grandfather उस शफ्स की तरफ इशारा करके कहते है कि इसके बाई का बाप मेरे दादा का अकलोता बैटा है How is the woman related to the man in the photograph तो ये तस्वीर में जो शफ है ये इस फुटोग्रेप अले शारस की क्या लगती है पिचन को समझना तोड़ा सा ज़रूरी है एक औरत एक फुटोग्राप की तरफ फुटो की तरफ इशारा करके कहते है कि इसके बाप इसके डाई का बाप मेरे दादा के अकलोता बैटे है तो इसके लिए आपको ग्राप ड्राप करना इंतिहाई जरूरी है सपोस्स ये वो शफ्स है मैं ठीक है और ये आवरत है वोमिन एंड मैं ये वोमिन इसके तरफ इशारा करते हैं कि इसके बाई तो इसके बाई को ड्राप करते हैं इसके ये इसके बाई हो गया इसके बाई का बाप तो ये उसका बाप हो गया और इस इस दा ग्रेन फादर जी इन चीज़ों को देखे, इस तरह जाट, तो देखे, आप देखे आप इसमें क्या करना है क्या आपने, ये इसका by है, ये, ठीक है ये इसके by है, बी जो है न, बी, बी को by को represent करता है B-man का B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B-B- रिष्टा क्या बनता है इसका आपस में है तो यह इसका ग्रेंट फादर है तो यह इसका बाप हो गया ना यह ठीक है तो इस लिए से और यह इसका बाप यह दुनों का बाप एक हो गया तो यह आउरत और यह मर्द आपस में सिस्टर ब्रदर है तो ये आवरत जो है न इस आदमी का sister है तो correct option इसमें option D बनता है C बनता है दोस्तों बात समझने कि फोड़ा सा कोश़श करें समझने की ठीक है? ठीक है ये आवरत जो है न इस आवरत के तरफ बिशारा करके कहते है कि इसका बाई इसका ये बाई है इसका बाई जो है न मेरे दादा के बेटे का अकलोता बेटा है तो यह इसका दादा है और इसका यह बेटा है और इसका यह इसका बेटा है तो इस तरह यह रिष्टा बाई और बेहन का बनता है तो करिक्ट आप्शन इसमें आप्शन C है आगे देते हैं एक और question को देखे हैं जड़ा ये भी जबर्दस question है बहुत खुब्सूरत अच्छा question है बार बार आता है question number 33 देके इस तरह के question हर question के एक बीटिट्यो एक्जेम में आते है इसमें दो बाते हैं एक कंजिक्टियो मतलब सलसल और और नमबर टाक नमबर को कहते हैं तीन टाक नमबर है एक दूसरे के पीछे उसका मजमुआ जो है वो 51 है 51 है the intermediate number is उसमें दर्मियान वाला जो हिंसा है नमबर है वो क्या है उसको हमने find out करना है तो देखें question को समझे क्यों कोशेश करें मैं लिखता हो तो आप देखें परस करें suppose पहला नमबर हमारे पास है लिट the first number परस करें हमारे पास पहला नमबर जो है न वो x है लिट मैं ज़र इसको बढ़ा करूं था कि अच्छी तरह नज़र आए लिट the first number परस नमबर हमारे पास क्या है x है second number क्या होगा x plus 2 होगा क्योंकि हमने odd number मालूम करना है second number will be second number क्या होगा x plus 2 और दीसरा नमबर कोन होगा third number तर्ल नमबर वेल भी वेल भी होगा x सारी x plus 2 plus 2 या x plus 4 हम लिख सकते हैं तो इसको simply x plus 4 लिखें अब गिवन कंडिशन हमें दिया गया है condition हमें क्या दिया गया है गिवन कंडिशन यह x जमा x plus 2 जमा x plus 4 क्यते हैं कि यह this is equal to 51 यह 51 की बराबर है अब इसमें देखें 3x है तो यह 3x हो जाएगा और 2 और 4 को अगर जमा करें तो बन जाएगा 6 and this is equal to 51 अब 6 को इस तरब लें तो यह बन जाएगा 51 minus 6 बन जाएगा ठीक है तो 3x हमारे पास आजाएगा 45 45 आजाएगा और x की वेल हमारे पास आजाएगी 45 तक सिमें 3 is equal to 15 तो बेला इंसा जो है x फर्स नमबर इसको या करें या फर्स नमबर is equal to 15 सेकंड नमबर क्या होगा सेकंड नमबर या मिडल नमबर दरम्यान वाल नमबर क्या होगा पंदरा जमा दो is equal to 17 and third number will be third number will be पंदरा जमा चार is equal to 19 यह देको पंदरा शत्रा उन्निस यह इकंजेक्टिवो तीन और नमबर हैं इसको अगर आप जमा करें पंदरा शत्रा और उन्निस तो यह आ जाएगा 51 16 और 21 तो यह बन जाएगा सारी 51 तो दरम्यान वाल इंसा कौन सा होगी है हमारे पास 17 दरम्यान वाल इंसा 17 यह तो correct option is option C this is the correct option ओके आगे जाके देखते हैं यह question जबर्दस question यह question नमर 34 को जड़र देखे 34 नमर question वह जबर्दस question है question number 34 कहता है this one देखे if 5 times a number decrease by 2 is 8 then the number is question समझना ज़रूरी है दोस्तो if 5 times 5 times को मतलब है किसी इनसे को 5 से जरब दे दो और उसमें से 2 minus करो उससे 2 minus करोगे तो answer आएगा 8 तो वह इनसा कौन सा है question अगर आप समझे हैं तो it easy है question तो देखें वह इनसा क्या करते हैं let suppose वह इनसा मारे पास let the number is वह इनसा मारे पास x से तो क्या करना है x को 5 से जरब देना है पहले x जरब पांच क्यों 5 से जरब देना है 2 उससे माइनस करना है क्याते कि इसका अंसर है 8 इतनी सी बात है अब देखें 5 x minus 2 is equal to 8 अब क्या करना है 5 x 2 को इस तरह अपले आठ जम्म दो तो 5 x is equal to 10 हो गया और x की वेली दस चाप्समें 5 is equal to 2 तो अंसर हमारे पास option c 2 तो अंसर है और correct option इसमें option c बनता है दोस्तों this is the correct option ठीक है दोस्तों आज की 3 question इंतियाई हम question है दोस्तों अपने concept को clear के लेकीर के पकीर नहीं बनना ये question तो आने नहीं इस तरह की question आएंगी ठीक है तो जोन दोस्तों को वीडियो पसंद आई हैं समझ गयें तो please channel को subscribe करने के साथ टेवीली को like channel or share канал माझ Bjलेदा थेंक वर वाचिन